नमस्कार, आउकल गुरांग का दुसरा भाग देख लिजिए, ये 11 गडित है, सब देख सकते हैं, सब जानेंगे, बहुत ही आसान है, ये आउकल गुरांग दुसरा भाग, ये पहला सवाल है, दुसरा, बुक में 16 और 17 सवाल है, देख लिजिएगा, ये पहला सवाल, X, whole 1 प गुरांग ग्याद करना है, तो ये पहला का देख लिजिए, हल, हल, X, 1 पलस, X, वर्ग है, ये पिछले काक्षा में पढ़े होंगे, A पलस, B, whole वर्ग, ये सुत्र लगा है, A पलस, B, whole वर्ग, यानि, बराबर A वर्ग, पलस, B वर्ग, 2AB, पलस, B वर्ग होता है, यानि कि A पलस, B, whole वर्ग, बराबर A वर्ग, पलस, 2AB, पलस, B वर्ग के सुत्र से हल करेंगे, बराबर X, A वर्ग, यानि, एक का वर्ग, एक ही होगा, और 2AB, 2A, A और B, A है, एक A है, और X, B है, 2AB, यानि कि, 2, 1, और X, इस परकार से, इस परकार से, असानी से हल कर सकते हैं, पलस, B वर्ग, यानि कि, X का वर्ग, इस तरह से, अब X को इस सभी में गुड़ा कर दिजिए, X से गुड़ा करेंगे X, और ये 2X है, तो X गुड़ा करेंगे, तो 2X वर्ग होगा, और इसके साथ, X वर्ग के साथ, X का गुड़ा करेंगे, तो X का पावर 3 हो जाता है, इस परकार से, इजी तरीक कसे हल होता है, अब, डी बाई, डी एक्स, इसको लिख लिजे, कुष्चान को X, 1 पलस X होल वर्ग, इस तरह से, बराबर, डी बाई, डी एक्स, और एक्स, धन, दो एक्स वर्ग, जें का त्यों लिख दीजे, पलस X क्यूब, इस तरह से, अब, इसे, अलग-अलग करना है, देख लिजे, कैसे करते हैं, बराबर, डी बाई, डी एक्स, X, अब एधन को लिखे, ये धन को, धन, डी बाई, डी एक्स, पिछले वीडियो देख लिजेगा मेरा, डी बाई डी एक्स, ये टू एक्स वर्ग, इस तरह से, पलस, ये पलस है तो, डी बाई, डी एक्स, और ये एक्स का क्यूब, इस परकार से, अब इसका d by dx x का मान एक होता है तो एक लिख लिजिए पलास इसका ये दो को बाहर कर दिजिए दो d by dx x वर्ग रह गया है यहां पर पलास अब इसका यानि के सूत्र यहां पर देख लिजिए इस सूत्र को d by dx x n रहता है तो nx यह पावर n यहां nx n-1 n के इस्थान पर यहां पर 3 है 3 है तो 3n n बराबर 3 तो 3, sorry 3 और x x और 3-1 n-1 तो 3-1 इस तरह से अब देखिए 1 पलास 2 इन्टू और x कुशी तरह n के स्थान पर 2 है और x 2-1 तो 1 ही होगा 1 लिखिए या ना लिखिए पलास 3x और यहां वर्ग हो जाएगा यह घटेगा तीन मेंसे एक घटाएंगे दो इस परकार से अब देखिए इसके इन्सवार अब हल हो गया है एक धन दो दूनी 4x होगा x ही है पलास 3x और यह है बहुत ही असानी से इस तरह से हल कर सकते हैं यह इन्सवार है इस परकार से इजी तरीका से हल होता है और अगला सवाल देख लिजिए अगला सवाल दूसरा है दूसरा सवाल है यह x धन एक बटे x यह होल वर्ग है इसको भी a पलास b होल वर्ग के सुत्र लगा दिजिए तो x वर्ग, a वर्ग यानिक x वर्ग पलास 2ab, 2x, x है a की स्थान पर पलास a b की स्थान पर 1 बटे x इन्टू 2 इन्टू x इन्टू 1 बाई x पलास b वर्ग, एक का वर्ग एक ही होगा b वर्ग और x का वर्ग डारेक्ट यहां कर लिख दिजिए इस प्रकार से, आप देखिए इसको कार दिजिए और इसको कार दिजिए एक बटे x वर्ग बराबर x वर्ग पलास 2 पलास यह उपर चला जाता है वर्ग तो x माइनस 2 होगा इस तरह से इसलिए d by dx x धन एक बटे x होल वर्ग बराबर d by dx जेयों का तेवं इसे लिख दिजिए एक बार x वर्ग धन दो धन x का पावर माइनस 2 इस तरह से अब बराबर d by dx x वर्ग और यह पलास d by dx x यह 2 पलास d by dx यह x का पावर माइनस 2 इस तरह से अब असानी से हल होता है देख लिजिए x वर्ग को जानते हैं x वर्ग का एन की स्थान पर 2 है तो 2 x 2 माइनस 1 यानि की 1 1 नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा पलास और यह d by dx 2 की स्थान पर 0 देख लिजिएगा अचार रासी के बारे में 4 और अचार रासी के बारे में बुक में पढ़ लिजिएगा यहाँ 0 होगा पलास यहाँ इसको हल करेंगे तो देख लिजिए माइनस 2 x और यह माइनस 2 और माइनस 1 माइनस 3 होगा इस परकार से यह देख लिजिए अब हल हो गया है देख लिजिए 2 x यह 2 x धाने 0 0 कोई भेलू नहीं है पलास माइनस माइनस 2 x माइनस यह पावर माइनस 3 अब इसको इनस्वार लिख सकते हैं 2 x रीड दो बटे x क्यूब इस परकार से एनस वार है यहाँ पर डबल लिख दिया हूँ इस तरह से लिख सकते हैं डारेक्ट इसको ना लिख कर किसको भी डारेक्ट लिख सकते हैं इस तरह से असानी से हल होता है, ये नीचे आ गया, इसलिए यहाँ पर X पलस हो गया ये, X का घात धंतरी हो गया, पिछला वीडियो देख लिजएगा, असानी से जानने के लिए हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब केजिए, वीडियो को सेर केजिए, धन्यवाद,